James Wave Space Telescope द्वारा लास्ट येर ये तस्वीर खीची गई थी, जिस तस्वीर ने दुनिया भर के वैग्यानिकों को हैरत में डाल दिया। क्योंकि ये पहली बार था जब JWST ने बिलकुल Big Bang के छोर पर मौजूद तारों को देखा था, जो तारे अपने आप में एक मिश्ट्री हैं। अपसान आज तक अपनी आखों से नहीं देख पाए हैं। पर उस मैटर ने अपनी एक्जिस्टेंस हमें लगातार महसूस कराई है। शोकिंगली इसी मैटर का बना इकतारा अल्मोस्ट ब्रह्मान के जनम से ही मिलकी वे के गैलेक्सी के केंदर में भी मौजूद है। और आज तक आप उसके बारे में जानते ही नहीं थे। तो हेलो गाईज मैं हो कौशिक और चलिए शुरू करते हैं एक और नए पिस्टूड है। अगस्त दो हजार तेईस नेचर जर्नल में लाइट फ्रॉम डार्क स्टार्स नाम का एक पेपर पब्लिश किया गया जो जेम स्वेप टेलिस्कोप द्वारा बिग बैंक के काफी क्लोज जानि 13 बिलियन लाइट एर्स दूर मौजूद तीन मिस्टीरियस स्टार्स की डिसक पार्टिकल्स जिसे हम इनसान देख ही नहीं सकते लेकिन उनके गुर्तवा करशन को युनिवर्स में ग्राविटेशनल लेंसिंग के तौर पर मैसूस कर सकते हैं क्योंकि इन पार्टिकल्स के मात्रा युनिवर्स में हमारे नॉर्मल मैटर से कई ही गुना जाता है इन स्ट को JWST के Advanced Deep Extra Galactic Survey यानि कि J-DUS प्रोग्राम में डिस्कवर किया गया है जिस प्रोग्राम का मकसद ही युनिवर्स में बिग बैंक के सबसे क्लोज की गैलेक्सीज एंड अधर ऑब्जेक्ट्स को अब्जर्व करना है एंड वी ओर्डेडी नो कि JWST के अलावा प्रित्वी का कोई भी टेलिस्कोप इतना केपेबल नहीं है किबल पाँच परसेंट थी अब इन पिक्चर्स को देखते वे ऐसा लगता है मानो ये स्टार्स नहीं बलकि गैस के चमकते नैब्यूला हो और शुरुवात में तो रिसर्चर्स इन्हें एंसियंड गैलेक्सीज की काटेगरी में ही रख रहे थे जिन गैलेक्सीज की एक्जिस्टेंस पर शुरुवात में काफी कॉंट्रोवर्सीज भी हुई क्योंकि ये भी काफी अजीब था कि युनिवर्स के फॉर्मेशन के तुरंत बाद इतनी जल्दी इतनी बड़ी बड़ी गैलेक्सीज फॉर्म होगे जिसके चलते कई फिजिसिस्टों बीग बैंक थियरी पर ही सवाल उठाने लगे थे और कईयों का मानना था कि शायद ब्रह्मांड का जनम किसी और तरह से जा फिर बीग बैंक द्वारा सजेस्टेट टाइम से काफी पहले हो गया था लेकिन नेचर जर्नल के इस रिसर्च ने इन सभी दावों को गलत साबित करते हुए एक नया एक्स्प्लेनेशन दिया जो दुनिया बर के वैग्यानिकों के लिए एक बड़ा जटका था क्योंकि इस रिसर्च में ये सामने आया कि JWST ने जिन ancient celestial objects की तस्वेरे लिए हैं वो कोई galaxy नहीं है बलकि वो तो stars हैं और मेरे दोस्त कोई साधरन तारे नहीं बलकि Big Bang के तुरंत बाद जनमे dark matter से बने वे ता वैग्यानिक इस नतीजे पर कैसे पहुँचे तो दोस्तों Nature General के इस article के माले तो universe में अलग-अलग objects द्वारा light को एक खास pattern में observe and emit किया जाता है और हर object का अपना एक specific wavelength spectrum होता है जिसे identify करके हम उन objects ती पहचान कर सकते हैं कि वो कोई galaxy है, कोई nebula है या फिर वो कोई star है इसलिए जब JWST के JDS survey में इन तारों की तस्वीर कीजी गई तब से लेकर कई महीनों तक वैग्यानिकों ने लगाकार इन से आने वाली light के wavelength spectrum को record किया और देखो mostly galaxies के wavelength spectrum में emission lines देखने को मिलती है जबकि तारों की बात करे तो हमें उनके wavelength spectrum में mostly absorption lines देखने को मिलती है खास कर 1640 nanometer helium 2 absorption line जो कि वल bright stars के round ही देखने को मिलते हैं और shockingly हमें ये absorption lines इन तीनों तारों में मिली जो astronomy and science के फिल्ड में एक major breakthrough माना जा रहा है क्योंकि इससे न almost clear हो जाता है कि ये तीन stars dark matter से बने हैं इतना ही नहीं बलकि इन dark matter stars के बारे में वैग्यानिकों का कहना है कि ये तारे हमारे सूरज या प्रमांट के नॉर्मल तारों की तरह nuclear fusion energy नहीं create कर रहे हैं लेकिन फिर भी इन तारों की चमक हमारे सूरज से कई पर सवाल ही आता है कि आखिर कैसे तो देखो वैग्यानिकों के मुताबिक न इन तारों के कोर में dark matter काफी ज्यादा density में ये density इतनी ज्यादा है कि इनका मास हमारे सूरज से millions of times ज्यादा है लेकिन size में के वल ये 10 astronomical units के बराबरी है यानि कि अगर इन्हें हमारे solar system में रख तक फैल जाएंगे लेकिन फिर भी इनके कोर में इतना ज्यादा dark matter है जितना एक पूरी galaxy में फैला होता है जो इन्हें काफी ज्यादा gravitational force देता है जिसके कारण ये अपने आसपास मौजो dark matter को भी कट्टा करते रहते हैं और अपने around एक balloon type dust cloud फॉर्म कर लेते हैं अब इनके मिलती है इन्हें energy क्योंकि dark matter के इतनी ज्यादा density होने के कारण इनके केंदर में एक खास तरह की reaction होती है जिसे dark matter annihilation कहते हैं जो reaction dark matter के ही positive and anti-pair particles के एक दूसरे से fuse होकर energy create करती है अब दे कोई ये वाला reaction ना ठीक matter और anti-matter के annihilation की तरह ही है और dark matter ही इन stars को annihilation से इतनी ज्या बलकि dark matter की concentration इन stars को काफी ज्यादा mass भी प्रवाइड करती है अब इन dark matter की खोज कितनी बड़ी है इसका अंदाज आप इसी बात से लगा सकते हैं कि Texas University की researcher Catherine Freeze जो इन dark stars पर study कर रही है उनके मताबिक ब्रम्हान में एक नए टाइप के तारह की खोज करना अपने आप में काफ इनके काफी important बनाती है और वो ये है कि हमें इनसे एक काफी बड़ी mystery का जवाब मिल जाता है जैसे कि हम जानते हैं कि universe का 95% भाग dark matter और dark energy का बना हुआ है यानि जब universe का formation हुआ था तो normal matter के मुकाबले dark matter इससे कई गुना जादा मात्रा में बना होगा और इसलिए universe के creation के बाद जो पहले stars create हुई थे वो actual में normal matter से नहीं बने थे बलकि वो dark matter से बने थे जिनके उपर बाद में normal matter इखटा होना शुरू हो गया जिसके pressure के चलते बाद में dark matter particles और close आएं और उनके pairs में annihilation से energy create हुई और जिस annihilation के दौरान normal photons, neutrons और other particles भी निकले जिन photons के बाद में travel करते हुए JWST तक आने के चलते ही हमें इनकी ये infrared तस्वीर मिलती है देखो dark stars किसी normal तारे से millions and even billions of times जादा energy release करते हैं जिस energy के लगाता release होने के कारण इन पर लगने वाला inward gravitational force इनके केंदर में dark matter के annihilation से निकलने वाली energy के output के चलते balance रहता है पर इतनी जादा energy बहुत तेजी से फेकने के करण, इनकी age भी काफी जादा कम हो जाती है, सिर्फ कुछी million years यानि कि JWST द्वारा जिन dark energy stars की तस्वीर कीची गई है, वो अपने जनम के कुछ million years बाद ही, आग से around 13 billion years पहले ही खतम हो चुके है राइट, वेल, नहीं, क्योंकि यहाँ पर वैज्ञानी को द्वारा एक और बहुत बड़ा खुलासा किया गया, जिनका कहना है कि dark matter star कभी भी पूरी तरह खतम हुए ही नहीं, बलकि इनके रेमेनेंट आज भी हमारे साथ इस universe में मौजूद है, और शायद हमारी अपनी galaxy मे में भी ऐसा कोई 13 बिलियन साल पुराना dark star मौजूद है, वो भी हमारी galaxy के बिलकुल बीचो बीच, लेकिन वेटे सेकेंड, क्या आप उसका नाम गेस कर सकते हैं, अगर हाँ, तो वीडियो को पॉस करो, और नीचे comment section में अभी उसका नाम लिगो, अभी, लिख दिया, वेल, नहीं लिखा, तो चलो आगे जाते हैं, वेल, जी हाँ, आपने बिलकुल सही guess किया, मैं यहाँ पर galaxy के center में रहने वाले supermassive black hole, Sagittarius A star की ही बात कर रहा हूँ, अब चलिए दोस्तों मान लेते हैं, कि इन pictures में देख रहे stars, dark stars ही हैं, और इस तरह के बहुत से dark stars, early universe में exist करते पर आखिर हमें, अब universe में dark matter से बने dark stars क्यों नहीं दिखते हैं, तो देखो बाकी normal तारों की ही तरह, जब इन तारों का भी fuel, जो की इस case में dark matter था, उसके पूरी तरह खतम होकर energy में बदल जाने पर, इनकी inward and outward force, जो इनके collapse को रोके हुई थी, उसके खतम हो जाते ही, यह अ black holes होंगे, यह वही black holes है, जो फिर इन billions of years तक लगातार अपनी surrounding में matter को खाते गए, जिससे इनका mass हमारे सूरज जैसे stars से billions of times ज्यादा हो गया, इतना ज्यादा कि यह universe के बाकी बचे matter and उनसे बने celestial objects like stars, planets को ही अपने चारों और घुमाने लगे, जिनसे एक mega structure का निर्मान आज हम galaxies कहते हैं, जानि dark stars की discovery एक बहुत ही important question का solution देती है, कि आखिर galaxies के केंदर में मौझूद इन supermassive black holes का निर्मान कैसे हुआ था, और इस बात के proof हमें पहले भी कई theories में मिले हैं साल 2005, physicist George Chaplin ने अपनी एक research paper publish की, जिसमें उनका कहना था कि quantum mechanics के मुताबिक black hole and singularity जैसे concepts exist ही नहीं करते हैं मैं भी कहीं बार अपने वीडियो में explain कर चुका हूँ कि singularity कोई actual object नहीं है, बलकि हमारे physics and mathematical theories में एक error है इसलिए हम ये नहीं जानते कि वहाँ पर क्या मौझूद है, पर physicist George Chaplin का कहना था कि हम आज के black hole के रूप में जिन objects को देख रहे हैं जो सब चीजों को अपने gravity में खीच रहे हैं, ये black hole नहीं बलकि ये dark matter stars है इसके अलाबा साल 2007 में famous astrophysicist Catherine Freese ने भी अपनी एक research में dark matter stars की possibility का जिक्र किया था और्सो कई researchers का कहना है कि जिन dark matter stars की हम बात कर रहे हैं, वो एक खास तरह के dark matter particle called weekly interacting massive particle यानि की wimp particle के जरिए heat and glow हो रहे हैं इस particle को काफी समय तक scientific field में एक hypothetical concept के रूप में देखा जाता रहा है, पर Catherine Freese के मताबिक यही वो particle है जो dark matter को उनकी gravity देता है और शायद इन ही particles की वो speciality है जिसके चलते हैं, अगर हम इने सही pressure पर एक साथ पास में ले आएं, तो annihilate होकर ये photons को release करते हैं ये सब चीज़े paper पर तो काफी पहले से ही लिखी थी, पर क्योंकि अभी तक dark matter के बारे में हमारी समझ जादा नहीं है, इसलिए dark matter stars की existence के बारे में पहले जातर वैग्यानिकों को believe नहीं था लेकिन फिर भी कहीं वैग्यानिक चाहते हैं कि अभी हम इन तारों से related और भी proofs को खोजे और इनकी quality के बारे में जाने नहीं होप कि आपको आज किस वीडियो से काफी कुछ नया सीखने को मिला होगा और काफी interesting लगा होगा वैसे आप क्या सूसते हो जा dark matter stars वाकई में इस universe में exist कर सकते हैं और अगर देखो ऐसा है न तो बड़े बड़े supermassive black holes का जो question है कि आखिर ब्रह्मान में ये बड़े-बड़े supermassive black holes कब form होए थे और कैसे form होए और क्यूं ये galaxies के center में exist करते हैं इसका जवाब हमें बहुत ही आसानी से मिल जाएगा वैसे आपको क्या लगता है अपनी राए नीचे comment section में लिखकर जरू बताना अगर आपको ये वीडियो इंटरस्टिंग लगाना तो इस वीडियो को like करके जाना और अपने दोस्तों के साथ जरू शेयक करना अगर आप एको लाइ टेसला के इतने बड़े experiment को खतम कर दिया जो humanity को पूरी तरह से बदल सकती थी जानना चाहते हो बहुत इंटरस्टिंग वीडियो है यहाँ पर क्लिक करो और जाकर देखो मैं मिलता आपको नेक्स एपिसोड के साथ तब तर के लिए बाई जय हो